मैं आप, मैं लोगों से पूछता हूं मर्सनरी, चलो मैंने पहला, पहली बात की मैंने कभी ये मर्सनरी शब्द यूज किया ही नहीं था। ये जो ये, ये तमाम जो ये देशद्रोही साडा हक इत्थे रख वाले हैं ना, यही गाली दे रहे हैं। वो मर्सनरी वाला काम था, वो साडा हक इत्थे रख। तुम इंग्लैंड की सरकार से मांग, मार रहे हो, मांग रहे हो कि साडा हक इत्थे रख, हैं? तुम खालिस्तानी हो कि कनाडा और यूएसए में तुम कह रहे हो जाके साडा, तो ये, ये सारे वही नालायक हैं। ये आपको मालूम है कि, अ, एंग्लो सिख वॉर में अंग्रेज़ थोड़ी लड़ रहे थे, अंग्रेज़ तो केवल वो नेतृत्व के रोल में थे, ऑफिसर के रोल में थे, बाकी तो सब ये लाल कुर्ती थी। आज भी आप मेरठ में तमाम कैंटोनमेंट में जाओगे तो लाल कुर्ती क्या है, अभी ये इतिहास कोई जानता नहीं। मेरी ब्रिटिश Indian Army उस समय ब्रिटिश आर्मी से मेरी कोई नफरत नहीं और नफरत होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि उस समय आप फौज का छोड़ दीजिए, पूरी व्यवस्था ही, पूरी व्यवस्था ही जो थी वो जिसको आप, आप, आप कहते हैं मर्सनरी, वो थी। आईसीएस क्या था? पूरा मर्सनरी था। पुलिस क्या थी? पूरी मर्सनरी थी। वही लोग जो वर्ल्ड वॉर वन लड़े थे, उन्होंने अंधाधुंध गोलियां चलाई जलियांवाला बाग में। मैं चलिए, आप अपना कर्तव्य निभा रहे थे, आप हुक्म, हुक्म मान रहे थे, अपने, आप अपने नमक ह-, हलाली का परिचय दे रहे थे, वो एक अलग बात है। लेकिन उसके बाद खुशी जाहिर करना, आप एक मेरे को किसी भी आर्मी के एग्जाम में एक आप क्वेश्चन मुझे दिखा दो, what was the contribution of INA towards the freedom movement, एक क्वेश्चन हमको, हमको दिखा दो। On the contrary, what we were told, I can't even describe कि Subhash Bose was dead, Subhash Bose was that. अब विश्वास नहीं करोगे कि लोगों ने मतलब किस तरीके से सहयोग दिया। महिलाएं अपना चेन निकाल के, ठेला वाला अपना जो भी उससे बन पड़ा, मतलब लोग ऐसे लगता था कि उन्होंने एक आवाहन दिया और आप समझ नहीं सकते हो कि कितना, कितना पैसा all over the subcontinent and in South East Asia, वो मर्सनरीज के लिए नहीं था। वो हमारे लोगों ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के लिए तो पैसा नहीं दिया ना। Indians were not allowed anywhere near the Gurkha centres, तो आप उसको क्या करोगे? Because they treated you like mercenary and you accepted. दुनिया की कौन सी सरकार है जो सड़क और हवाई अड्डा नहीं बनवाती है साहब? लेकिन सरकारों को यह भी तय करना होता है कि उस सड़क पर विचारधारा कौन सी दौड़ेगी। और ये तो थे, ये भूखे नंगे थे ये ब्रिटेन वाले। आप अगर चौदहवीं फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी का अगर आप पूरा हिस्ट्री पढ़ लो, ये तो भूखे नंगे थे, आपको मालूम है, कंघी भी नहीं करते थे, इनके पास कंघी नहीं होती थी।
ये तो हमारे यहां से पैसा जाना शुरू किया तब यूरोप का रिनासां शुरू हुआ। This is RSN Singh, you are watching Defensive Offence. 8 August 1942 Quit India movement launch किया गया। जिस दिन ये लॉन्च किया गया उस उसी दिन कांग्रेस के जितने शीर्ष के नेता थे उन लोगों ने अपने आप को गिरफ्तार करवा लिया। वो सब एक ही जगह पे थे, गिरफ्तार हो गए। अब अठारह वो आठ अगस्त 1942 से लेके जब तक द्वितीय महायुद्ध वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म नहीं हुआ, कौन हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहा था? सिर्फ एक व्यक्ति जिसका नाम था Netaji Subhash Chandra Bose. Quit India movement तो वो डैम्प स्क्विब जिसको बोलते हैं ना, लीडरलेस हो गया था, नेतृत्वहीन हो गया था। तो वो अपने अपने डायरेक्शन में थे, कुछ लोग चला रहे थे, लेकिन उसमें कोई दिशा नहीं थी क्योंकि शीर्ष नेतृत्व जो है जेल में थी। तो एक आदमी पूरे दुनिया भर में ये जंग, आज़ादी की जंग लड़ रहा था और उसने इतने छोटे से वक्त में एक सेना तैयार की, एक सरकार का गठन किया। वो सरकार जिसको 9 से और 10 से ज़्यादा जितने एक्सिस पावर्स थे सबने उसको मान्य मान्यता दी। उसने अपना करेंसी जारी किया, उसने अपना स्टैंप जारी किया, उसने अपना एंथम बनाया, उसने अंडमान्स में पर पार्शियल गवर्नेंस किया। तो आज़ादी तो वहाँ डिक्लेयर हो गई थी। बाद में वो व्यक्ति जब स्टेज से एग्जिट कर जाता है या उसको एग्जिट करवाया जाता है तो उनके लिए सिर्फ एक बड़ा आसान काम था काम था ट्रांसफ़र ऑफ पावर। आज़ादी की तो घोषणा उन, उन्होंने ही कर दी थी। अब इसके पीछे कई कई माने लगाए जाते हैं और वो वही अभी जो बातें खुल के आ रही हैं कि आपने कहा जो कि हमेशा कहा जाता है कि गांधी ने कहा कि हमको तो बिना खड़ग बिना ढाल के मिल गई आज़ादी। तो साठ हज़ार में से छब्बीस हज़ार आज़ाद हिंद फौज के लोग शहीद हुए थे। कितनी बड़ी कुर्बानी थी।
और वो छब्बीस हज़ार की कुर्बानी व्यर्थ नहीं हुई थी। वो चाहे उसको जितना भी दबाया गया हो, लेकिन वो एक लौ की तरह, एक लौ की तरह वो सारे हिंदुस्तानियों के दिलों को उसमें उसने आग लगा दी थी। और तभी आपको मालूम है कि जबलपुर में जो म्यूटनी हुई, नौसेना में म्यूटनी हुई, वो सारा का सारा एक ऑस्मोसिस था ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस के आईने का। और तब हिंदुस्तानियों ने, सॉरी अंग्रेज़ों ने ये एहसास किया कि हमारा जो मेन इंस्ट्रूमेंट था, जिसको, जिससे हम, जिसके द्वारा हम रूल करते थे, वो इंस्ट्रूमेंट ही मेरा गड़बड़ हो गया है, उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। आजकल एक बड़ी चर्चा हुई मर्सनरीज़ की, कौन मर्सनरी है और कौन नहीं मर्सनरी है। तो आपको मैं बता दूं कि आ, किसी भी समय अंग्रेज़ों की संख्या हिंदुस्तान में अस्सी हज़ार से ज़्यादा नहीं हुई थी। किसी भी समय अस्सी हज़ार से लेके, और उस समय मैं जब आज़ादी मिली थी तो चलिए तीस करोड़ तैंतीस करोड़ हमारी आबादी थी, अस्सी हज़ार लोग तैंतीस हज़ार करोड़ पे हुकूमत चला रहे थे। और वो हुकूमत किसके किसके बलबूते पे? तो उस समय की जो सेना थी उसके बलबूते पे, पुलिस की नहीं। आपको तो मालूम है आर्मी से ही डेपुटेशन पे जाते थे। आज भी यूपी में कप्तान साहब कहा जाता है एसपी साहब को, है ना। तो डेपुटेशन पे जाते थे क्योंकि उस समय कोई वो एक ग्रेट गेम चल रहा था रशिया के साथ, उसके अलावा तो कोई थ्रेट परसेप्शन था ही नहीं, सारा का सारा थ्रेट परसेप्शन इंटरनल था। उसके पहले Anglo Marathas war, Anglo Gurkha war, Anglo Sikh war, हमारे पूर्वजों ने भी लड़ा एंग्लो सिख वॉर, ठीक है ना, आपके पूर्वजों ने भी लड़ा होगा ये तमाम लड़ाइयाँ जो हैं। इसका मतलब ये है कि जब जैसे ब्रिटिश ने, ब्रिटिश का जब एक्सपेंशनिज्म शुरू हुआ तो उन्होंने सबसे पहले ईस्ट इंडिया कंपनी की जो आर्मी बनाई तो बंगाल आर्मी बनाई, बाद तीन बाद में तीन प्रेसिडेंसी आर्मी बनी। तो बंगाल आर्मी जिसको लाल कुर्ती बोलते हैं, ये जितने ये ईस्ट इंडिया कंपनी की आर्मी थी वो लाल कुर्ती ये थी। तो उन्होंने भर्ती किया हमारे लोगों को। अब हमारे पूर्वज आपके पूर्वज, क्योंकि मैं जिस इलाके से आता हूँ उसी बेल्ट से आप भी आते हैं, तो हमारे लोगों ने उनको पुरानी व्यवस्था से, मुग़ल व्यवस्था से उनको कोई दुश्मनी होगी या कोई रोष होगा, वो भर्ती हुए। तो जहाँ जहाँ उनको लड़ाया गया उन्होंने लड़ा। आपको मालूम है कि एंग्लो सिख वॉर में अंग्रेज़ थोड़ी लड़ रहे थे, अंग्रेज़ तो केवल वो और नेतृत्व के रोल में थे, ऑफिसर के रोल में थे, बाकी तो सब ये लाल कुर्ती थी। आज भी आप मेरठ में तमाम कैंटोनमेंट में जाओगे तो लाल कुर्ती क्या है अभी इतिहास कोई जानता नहीं। लेकिन मैं तो मानता हूं कि जिसने भी उस समय लड़ा, हम गुलाम थे, उसके पहले मुगलों के गुलाम थे। उस समय भी जो लोग मुगलों के नीचे लड़ते थे वो भी मर्सनरी थे, हमारे पूर्वज भी मर्सनरी थे। तो उसमें तो कोई ये है नहीं। आप मर्सनरी शब्द इस्तेमाल करना चाहते हैं और कोई शब्द इस्तेमाल करना चाहते हैं, उनको नौकरी चाहिए थी, उनके पास कोई साधन नहीं थे। मैं आप मैं लोगों से पूछता हूं मर्सनरी, चलो मैंने पहला पहली बात की मैंने कभी ये मर्सनरी शब्द यूज़ किया ही नहीं था। ये जो ये ये तमाम जो ये देशद्रोही साडा हक इत्थे रख वाले हैं ना, यही गाली दे रहे हैं। वो मर्सनरी वाला काम था, वो साडा हक इत्थे रख। तुम इंग्लैंड की सरकार से मांग मार रहे हो, मांग रहे हो कि साडा हक इत्थे रख, है? तुम खालिस्तानी हो कि कनाडा और यूएसए में तुम कह रहे हो जाके साडा, तो ये ये सारे वही नालायक हैं। ये आपने मर्सनरी का डेफिनेशन आप छोड़िए, हम क्या उसको किसी उसको कैटेगराइज क्यों करें, उसको मैं उसको उसकी व्याख्या क्यों करें, लेकिन मैं आपको एक सिंपल सा चीज़ बताता हूं कि जब आपने आज़ाद हिंद फौज की बात की, आज़ाद हिंद फौज यानी कि आईएनए किसके खिलाफ लड़ रही थी साहब जापान में? उनके खिलाफ हिंदुस्तानी ही थे ना, वो हिंदुस्तानी जो ब्रिटिश के लिए लड़ रहे थे, है ना। उस लड़ाई में अगर आपको पक्ष लेना पड़े तो आप किसका पक्ष लेंगे, वो ब्रिटिश सेना का या आईएनए का? मेरा पक्ष तो आईएनए के साथ होगा। अब आप समझ गए मर्सनरी। और मैं तमाम लोगों से पूछ रहा हूं, जो भी ये आपके माध्यम से जो लोग भी इसको सुन सुनेंगे कि दोनों में उधर हिंदुस्तानी इधर भी हिंदुस्तानी, तो आप आईएनए का पक्ष लेंगे या आप ब्रिटिश आर्मी का पक्ष लेंगे? आपको पता चल जाएगा। मैं तो सुभाष बोस के आईएनए के साथ हूं उस लड़ाई में, मेरी कोई नफरत नहीं है। मेरी ब्रिटिश Indian Army उस समय ब्रिटिश आर्मी से मेरी कोई नफरत नहीं, और नफरत होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि उस समय आप फौज का छोड़ दीजिए, पूरी व्यवस्था ही पूरी व्यवस्था ही जो थी वो जिसको आप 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 कहते हैं मर्सनरी, वो थी। आईसीएस क्या था? पूरा मर्सनरी था। पुलिस क्या थी? पूरी मर्सनरी थी।
और अगर आप उसको देखें कि ये मर्सनरी एटीट्यूड मर्सनरी एटीट्यूड का इसका फ़र्क क्या हुआ कि जो हमारे, हमारी जो सुरक्षा सेनाएं थी उस समय मिलिटरी प्रीडोमिनेंट थी, या जो हमारा आईसीएस था, वो हुआ क्या कि वो अंग्रेज निकले और अंग्रेज इनको बड़ा बुली करते थे साहब। बुली इन द सेंस कि आप आ, फौज में पहले तो आपको मालूम है 1922 में हल्का हल्का स्टार्ट हुआ, वर्ल्ड वॉर वन में कोई अफसर वफसर में नहीं लेते थे। और आपको एक और बात बता दूं मैं, 1885 में एक लेफ्टिनेंट कर्नल की पे ग्यारह सौ रुपये थी और एक सिपाही की पे थी पंद्रह पंद्रह रुपये महीने। आप समझ रहे हो? तो मैं ये नहीं कहता हूं कि ये ये मर्सनरी थे, लेकिन उन्होंने एक मर्सनरी सेना तैयार की थी। और जलियांवाला बाग में आप चलिए, आपने वर्ल्ड वॉर वन में जीता, इंडिया गेट के उसमें आ गया, नाम आ गए, लेकिन उसी वर्ल्ड वॉर वन के बाद क्या होता है, वही लोग जो वर्ल्ड वॉर वन लड़े थे उन्होंने अंधाधुंध गोलियां चलाई जलियांवाला बाग में। मैं चलिए, आप अपना कर्तव्य निभा रहे थे, आप हुक्म हुक्म मान रहे थे, अपने आप अपने नमक हलाली का परिचय दे रहे थे, वो एक अलग बात है। लेकिन उसके बाद खुशी जाहिर करना, उसके बाद खुशी जाहिर करना कि यार हम वो उसके सूबेदार मेजर से पूछा, उसने कहा मेरे तो मैगजीन खत्म हो गया, नहीं तो मैं तो और चलाता अभी। ये बयान थे लोगों के। तो आप इसको क्या कहेंगे साहब? और उसके बदले में हम आपको मिला क्या? रोलवेट एक्ट, जलियांवाला, आपको क्या डोमिनियन स्टेटस मिला? पूरी दुनिया को जितने भी कई कॉलोनाइज कंट्रीज थे उनको डोमिनियन स्टेटस मिला, आपको तो कुछ नहीं मिला। वो तो ल्यूटियंस दिल्ली नया नया खड़ा हुआ था और ये तो थे, ये भूखे नंगे थे, ये ब्रिटेन वाले। आप अगर चौदहवीं फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी का अगर आप पूरा हिस्ट्री पढ़ लो, ये तो भूखे नंगे थे, आपको मालूम है, कंघी भी नहीं करते थे, इनके पास कंघी नहीं होती थी। ये तो हमारे यहां से पैसा जाना शुरू किया तब यूरोप का रिनासा शुरू हुआ। ये लोग आपके पैसे से इन्होंने लुटियंस दिल्ली बनाया। ये भूखों नंगों को जब ये दिखा कि लुटियंस के बंगलों और ये भव्य राष्ट्रपति भवन आप ही के पैसे से, तो उन्होंने कहा ये यार अभी नया बनाया, हम तो इसका मज़ा भी नहीं लिए। That was one of the reasons that they did not leave India. तो आप इसको क्या बोलेंगे?
क्या हमको मर्सनरी की तरह वो हमको नहीं बना के रखा था उन्होंने? आपको मालूम है अठारह के बाद इंडियंस का आर्टिलरी में बैन हो गया था, वो फिर बाद में ये थर्टीज में जाके रिवाइव हुआ है। They were not commissioned in regiment of artillery. तो क्या उन्होंने मर्सनरी सेना तैयार की थी कि नहीं की थी? दूसरी बात, आपको मालूम है आज ये सारे ये सड्डा हक इत्थे रखवाले ये अंग्रेजी बोलते फुरते फिरते हैं, कई इसमें गोरखा रेजिमेंट के, अरे तुम्हारे 47 के पहले तो तुमको गोरखा रेजिमेंट को इनको नजदीक नहीं जाने दिया गया था। Indian officers were never commissioned इनको गोरखा रेजिमेंट्स। वो अपना गोरखा को लेके अच्छे अच्छे हिल, हिल स्टेशंस पे उनके आप देखो तमाम सेंटर्स देखोगे, वहां पर Indians were not allowed anywhere near the Gorkha centres. तो आप उसको क्या करोगे? Because they treated you like mercenary and you accepted. और हम इसके ये नहीं कहते हैं कि आखिर कोई व्यवस्था है क्या है भाई, जो शासक का है तो लोगों को नौकरी चाहिए। एक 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 बटालियन है Indian Army में जिसका बैटल ऑफ ऑनर है, नाम नहीं लूंगा मैं, जिसका जिसका ये, मैं ये नहीं कहता हूं साहब, मैं ये नहीं कहता हूं कि वो गलत थे ना, मेरे मेरे मन में कोई कटुता है। मैं तो कह रहा हूं कि मेरे पूर्वजों ने भी वो लाल कुर्ती में सर्व किया, मंगल पांडे जैसे था उन्होंने भी सर्व किया, ठीक है। मैं तो मानता हूं कि हमको हमको मर्सनरी हमको करने मजबूर था, उसके राजनीतिक कारण रहे होंगे, जो भी कारण रहे होंगे, है? सबसे बड़ी चीज है कि अंग्रेजों ने, आपको यह भी एक बात बताता हूं मर्सनरी का, अंग्रेजों ने हमेशा हारी हुई जो सेना होती थी ना, उससे वो अपना अपना सैन्य बल जो है उसको बढ़ाते थे। एंग्लो सिख वॉर में सिख हार गए, फिर जब 1857 आया तो इन्होंने कहा कि देखो ये पुरवैया लोग हैं ना, ये पुरवैयों ने तुमको हराया है, इनका साथ मत देना। And that is why the Sikhs never, you know, 1857 में they were with the British, ठीक है। उसी तरीके से एंग्ला एंग्लो गुरखा वॉर में पुरवैयों ने गुरखा को हराया था। फिर वो ट्रीटी ऑफ सुगौली हुआ और उसके बाद से फिर गुरखास को हारे हुए लोगों से ये फिर अपना ये करते थे। और मैं आपको बता रहा हूं इतिहास देखिए साहब, जब अब लोगों को इनकन्वीनियंस होगा ये सब सुन के कि ये जितने आप ये देखते हैं ना, ये डेक्कन हॉर्स, पूना हॉर्स, ये मतलब जितने हमारे रेजिमेंट्स हैं, ये they have a very rich legacy. But what kind of legacy? Maratha legacy.
मराठाज ने 40 साल तक लड़ा एंग्लो मराठा वॉर्स, लेकिन वो जब हारते थे तो उनका न्यूक्लियस न्यूक्लियस लेके वो हारे हुए फोर्स उनके कैवेलरी से उन्होंने जैसे ये रेजिमेंट्स बना दिए उन्होंने। अब मैं ये नहीं कहता हूँ आज एक व्यवस्था है, उस समय भी व्यवस्था थी, उसके पहले मुगल की व्यवस्था थी। आप उसकी बात कर रहे हैं साहब, आपके जितने क्लासिकल म्यूजिशियंस हैं इंडिया में वो hundred percent hundred percent were Hindus who were forced to convert. Dagar Bandhu तो ये दो तीन उसके पहले, दो, दो तीन सौ साल पहले, सॉरी दो तीन जनरेशन पहले, because they did not get patronage. Mian Tansen, आपको मालूम है कि जब इस पे जयपुर के पास ये कौन सी जगह है, आ, कोई एक छोटा सा प्रिंसिपैलिटी था, उसके आ, अकबर ने हमला किया। हमला किया तो वहाँ का जो राजा जो था Samokhan Singh, he was a very good Rudraveena player. उसने ही later on he was forced to convert to Islam, he became Nawab Khan, और बाद में वो इसका मियाँ तानसेन का दमा दामाद बना। तो क्या करेंगे आप? आप उसको अब जो दर्जा दे दें, आप मर्सनरी म्यूजिशियन बोल दें या जो भी कहते हैं, व्यवस्था वही थी। तो हम तो इसकी बात कर रहे हैं, लेकिन इसमें कटुता नहीं होनी चाहिए, कटुता नहीं होनी चाहिए। कुछ इतिहास के पहलू हैं जिसके बारे में हम भी समझते कि ऐसा नहीं होना हुआ होता तो अच्छा था। मुझे याद है, मैं एक अपने स्कूल का एक पटना में गेट टुगेदर करवाए थे, तो एक बुज़ुर्ग थे उस समय इसके नाइनटीन थर्टी उसी दौरान के थर्टी एट थर्टी नाइन के पास आउट थे वो, और आ, मैंने उनको इनवाइट किया। वो ऑब्वियसली मैं कौन होता हूँ इनवाइट करना, वो भी आए थे। और आ, उनके एक क्लास फेलो कर्नल महबूब अहमद, वो भी आए थे। 88 की बात है। फौज फौज हमको आईएनए के बारे में कुछ ज़्यादा बताया नहीं जाता था। तो एनीवे ऐसी ही बात हुआ, मजाक हो रहा था। फिर ये बुज़ुर्ग लोग थे, हमने कहा कि आप अपना अपना एक्सपीरियंस बताइए। तो उन्होंने कहा कि बर्मा फ्रंट में इनका हमला हो रहा था आईएनए वालों का, और मैं सुन रहा था, ये हमको तमाम गालियाँ दे रहे थे, अंग्रेज़ों के चमचे ये वो करके, हाँ। लेकिन मुझे ऐसा लगा कि हो सकता है कि इसमें महबूब भी हो, तो मोटर फायर खोलने के पहले तो मैंने थोड़ा मतलब जो बता रहे थे कि मोटर फायर खोलने के पहले मैंने थोड़ा डिले किया इस, इसके पहले, तो हम लोग सब हंस रहे थे, वो भी हंस रहे थे, वो ये भी हंस रहे थे। तो किसी उन्होंने उनमें तो इतनी इतनी कटुना कटुता नहीं थी, वो भी उनकी इज्जत कर रहे थे कि ये देश के लिए लड़ रहे थे, उनकी उनका अपना जो भी रीज़न रहा हो, अपनी अपनी सोच। तो इस बात को इतनी कटुता से नहीं ले, लेनी चाहिए। लेकिन हाँ, एक बात ज़रूर मैं कहूँगा कि उसका असर बड़ा बुरा हुआ, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी में मर्सनरीज हों या पुलिस में मर्सनरीज हों या आर्मी में जो भी है, आप जो भी उनको कहना चाहें, ठीक है, वो ब्रेव थे, वो तो हमारी उसमें हमारे राजा रामचंद्र जी के समय से बहादुरी के हमारे वो हैं हमारे खून में। लेकिन ये उसको ये कहना कि ये आप आप अगर उसको दर्जा दे रहे हैं कि मर्सनरीज का जो भी आप शब्द इस्तेमाल कर लें, उसका एक असर ये हुआ कि मैंने जो आपको कहा कि ये ये लोग हमेशा बहुत इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स से सफ़र करते थे अंग्रेज़ों को लेके, उनके तरह बोलना, उनके तरह कपड़े पहनना, उनके तरह वो करना, हाँ, उनके गाने गाना, उनके ट्यून, मतलब तमाम उनके गेम्स खेलना, वो वो सारे एक इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स था। तो जब वो गए तो चीज़ें वहीं रह गई। वो इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स फिर उन्होंने आज़ादी के बाद अपने ही लोगों पे थोपना शुरू कर दिया और वहीं से करप्शन शुरू हुआ, क्योंकि उन्होंने वो तो माइंडसेट में वो अंग्रेज़ थे, उनको एप करना चाह रहे थे, कॉपी करना चाह रहे थे, इसीलिए उन लोगों ने कभी अपना समझा ही नहीं अपने लोगों को। और करप्शन क्यों होता है साहब? करप्शन का एक ही कारण है कि जब हम किसी को अपना नहीं समझते हैं ना, तो हम उसी से पैसे लेते हैं। आप किसी ओहदे पे हो, आप अपने छोटे भाई से तो पैसे नहीं लोगे ना, लेकिन दूसरे से ले लेते हो आप, क्योंकि उसको आप अपना नहीं समझते हो। तो उसकी बुनियाद वहीं से शुरू हुई है। माफ़ कीजिएगा, एक एक कहावत है ना, sorry for my language, suck up piss down, अंग्रेजी में कहावत है, हिंदी में बोलूँगा तो इसका शायद बड़ा गंदा लगेगा सुनने में, बट वो एटीट्यूड था।
और इसीलिए आज वो जो, जो ये, ये वाले जो है ना, ये पिस डाउन वाले, उनको इस बात की बड़ी तकलीफ हो रही है कि अब लोग हकीकत कैसे, उनको हकीकत कैसे पता चल रहा है। दूसरा आपने कहा मर्सनरी का, और उसमें आपने डिफरेंस पर ये पूछा। सब आप कौन होते हैं डिफाइन और मैं कौन होता हूँ डिफाइन करने वाला? जनता तो खुद डिफाइन कर देती है। फ़र्क आपने आईने के बारे में पूछा। आईने का जब उसकी, उसको जब क्रिएट किया जा रहा था, उसको जब खड़ा करते समय आप विश्वास नहीं करोगे कि लोगों ने मतलब किस तरीके से सहयोग दिया। महिलाएं अपना चेन निकाल के, ठेला वाला अपना जो भी उससे बन पड़ा, मतलब लोग ऐसे लगता था कि उन्होंने एक आवाहन दिया और आप समझ नहीं सकते हो कि कितना कितना पैसा all over the subcontinent and in South East Asia, वो मर्सनरीज के लिए नहीं था। वो हमारे लोगों ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के लिए तो पैसा नहीं दिया ना। सब्सिडरी अलायंस था, इनको they were bound by legal you know वो उन्होंने पूरा एग्रीमेंट साइन किया। <coughs> महाराजा ऑफ जोधपुर ने वो एक पूरा अपना जोधपुर लांसर्स दे दिया। महाराजा ऑफ दरभंगा ने I think he donated six fighter aircraft. मैं सिर्फ इतना ही कह रहा हूँ कि राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से <coughs> अंग्रेजों ने आपको मर्सनरी बनने पे मजबूर किया। और कल भी अगर कोई इन्वेडर होगा, बाहरी ताकत होगी, वो भी <coughs> आपको मर्सनरी बनाएगी। जो लोग हमारे खालिस्तानी और जो कनाडा और इसमें है, वो ऑलरेडी प्रोसेस तो आप देख रहे हैं शुरू शुरू में है। मैं तो हैरान हूँ, Chandigarh boy commissioned into the US army. अरे क्या है यार, is it an occasion to celebrate? So and so Gurdev Singh something, you know, head of Singapore Navy, is it an occasion to celebrate? I consider them mercenaries. तो वही होगा एक दो जनरेशन के बाद, आप देखें एक ही जनरेशन के बाद आप देखिएगा। मैं तो ये सारे यूरोपियंस की सेना मैंने देख चुका है ना, मैन पावर की बड़ी क्राइसिस है, यही लोग बनेंगे और ये आपके खिलाफ लड़ेंगे भी। तो आप किसको ये कर रहे हो? यहां से जो ये ये जो रोना रो रहे हैं ये कि हमको मर्सनरी बोल दिया, आप बताइए ना साहब, हर साल फौज से कितने लोग फॉरेन कंट्रीज में जा रहे हैं? मैं तो जब से कमीशन हुआ तब से देख रहा हूं। तो उनके बच्चे क्या वहां पर सब फिजिक्स और ये करेंगे? उसमें कोई सेना में भी जाएगा ना।
तो उसको क्या कहेंगे आप? उसको आप पैट्रियोटिक इंडियन बोलेंगे? अरे तुम माल की लालच में वहां गए, तुम साइंस पढ़ने के नहीं गए थे ना, ऐसे भी साइंस यहाँ हमारे यहाँ ज़्यादा विकसित, तुम तो माल कमाने गए थे, उसके लिए तुम गए। तो इतना बोल दिया तो आपको इतनी ज़्यादा क्यों मिर्ची लग रही है? आपने एक तरफ देखो, जस्ट इसको कंट्रास्ट कीजिए, मैंने एक तरफ कहा कि सुभाष चंद्र बोस ने जब खड़ी किया, खड़ा किया आज़ाद हिंद फौज को, तो महिलाएं, मैंने कहा किस तरीके से जो जिसको बन पड़ा, इवन इन 62 और let me tell you, my grandmother, उन्होंने अपने 5 तोले का चेन दे दिया था जब वो मोबाइल वो हो रहा था, जब उन्होंने डोनेशंस मांगे थे इंडियन से, 5 तोले का चेन उन्होंने। The fellows had come, she just opened it and give it to her. And जब उन्होंने किया तो बहुत लोगों ने, मतलब वो कोई एक्सेप्शन नहीं थे, सभी लोगों ने किया, वो, वो कॉज के लिए किया था उन्होंने। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ था? सेकेंड वर्ल्ड वॉर में मैं इंडिविजुअल्स को नहीं ब्लेम कर रहा हूं, जो लोग भर्ती हुए थे उनको नहीं ब्लेम कर रहा हूं, मैं उस समय की जो हमारे स्लेवरी के जो पहलू हैं, जो अगली पहलू हैं, उसको मैं उजागर कर रहा हूं आपके सामने। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ साहब कि जब ये जापानीज आ रहे थे तो इनको लगा कि ये सीधे बांग्लादेश होके और ये कलकत्ता में चले आएंगे। और आज तक मुझे भी नहीं समझ में आया, मैंने इसको बहुत ध्यान से पढ़ा है, पढ़ा है बर्मा कैंपेन को, कि आखिर उन्होंने ये रास्ता क्यों नहीं लिया, क्या कारण थे। तो इनको लगा कि ये सीधे कलकत्ता में घुस जाएंगे अराकान के, उस अराकान्स के थ्रू। तो इन्होंने जितने नाव थे या तो उसको डिस्ट्रॉय कर दिया या उसको जब्त करके रख लिया। आपको मालूम है बांग्लादेश एक रिवराइन टेरेन है। अगर अगर आप बांग्लादेश के ऊपर से फ्लाई करेंगे ना तो आप केवल नदियाँ ही नदियाँ देखेंगे। There are 260 major and minor rivers. तो इसलिए वहाँ पर मेन जो ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन का जो मीडियम था वो बोट्स था। डू you know, लोग अब जब आपके वो गुड्स नहीं इधर से उधर ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं, लोग भूखे मर गए। Million, at least a million died in that artificially created famine. और जो भी वहाँ का जो अनाज था सरप्लस, वो सारा का सारा अनाज चला गया वो in, in World War Two effort. तो आप दोनों को कॉन्ट्रास्ट कर लीजिए। Now you tell me you are on which side. कल मैं टेलीविजन पे देख रहा था, बड़े-बड़े लोग बड़े-बड़े बातें कर रहे थे। अरे सर मैं फौज में रहा हूँ, हमने जब कमीशन हुआ, एक फील्ड मार्शल स्लिम की किताब है डिफीट इनटू विक्ट्री, तो वो तो मैं थोड़ा बहुत इंडियन मिलिट्री एकेडमी में पढ़ा था, उस समय कम ही बात समझ में आती थी, लेकिन जो भी समझ में आया मेरे, तो उसमें हमको you will be surprise to know कि दैट ये field marshal Slim had the gall to call INA ragtag soldiers, jiffies. कोई कंटेस्ट नहीं किया। India should have protested, Indian Army should have protested. आप एक मेरे को किसी भी आर्मी के एग्जाम में एक आप क्वेश्चन मुझे दिखा दो, what was the contribution of INA towards the freedom movement, एक क्वेश्चन हमको, हमको दिखा दो। On the contrary, what we were told, I can't even describe कि Subhash Bose was dead, Subhash Bose was that, because there जो ये, ये रो रहे हैं ना, जिन लोगों का आपने फोन पे नाम लिया, ये साले, sorry, I am very sorry for this thing, ये वही लोग हैं जिनके पूर्वजों ने ये प्रोपोगेट किया है। इतनी गंदी गंदी बातें ये सुभाष चंद्र बोस के बारे में। आप इनसे पूछिए, उसमें क्या वो डिफीट इनटू विक्ट्री में कितना डिस्परेजिंग वे में सुभाष चंद्र बोस के बारे में इन, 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 लिखा हुआ है और इसको इन्होंने प्रोपोगेट किया। मैं जिस स्कूल का पढ़ा हुआ हूँ, it produced the first Paramvir Chakra and the first Victoria Cross. अब विक्टोरिया क्रॉस जो जीतने वाले थे उनका नाम था जनरल पी एस भगत। बहुत बहुत शानदार व्यक्तित्व, बहुत शानदार सोल्जर और बहुत शानदार एडमिनिस्ट्रेटर। उन्होंने बाद में दामोदर वैली कॉरपोरेशन का उनको हेड बनाया गया था और उस समय एक मैगजीन निकलती थी इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया, उसमें ये लिखा हुआ था कि the general swung his baton and power flowed, and till today people remember General Bhagat and for his contribution in 1971 war. तो अभी इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में कोई फंक्शन था, तो उनकी जो पुत्री थी, उनकी बेटी, उनसे किसी ने मुझे मिलवाया, तो मैंने उनको बोला कि और father was from my school, ये वो। तो <clears throat> उन्होंने कहा कि I am writing a book on my father. I said yes you must, लेकिन मैं बोला मैडम एक चीज़, please carry a separate chapter on your uncle Tony Bhagat. General Bhagat had a brother, Colonel Tony Bhagat, who was from our school. He was Sword of Honor Indian Military Academy. और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ही हैड जॉइंड आईएनए। अब आईएनए ज्वाइन किया तो उनका तो मतलब करियर खत्म। I said he was no less a soldier. देखिए साहब, आप अपनी पूरी भविष्य बलिदान कर दें, इससे बड़ा बलिदान कोई नहीं होता है। और मैं आपको बता रहा हूँ वैभव जी कि मैं उनसे ऐसे, कोई उनको पहचानता नहीं था स्कूल में। One day I was having, he said, I'm Colonel Tony Bhagat, I joined INA, ये वो, and then he told me that uh, General Bhagat was my brother. I said, look at this. ये सारा नैरेटिव का खेल है, ये सारा नैरेटिव का खेल है सर। तो मैं उस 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 नज़रिए से, अब कुछ लोगों ने उसमें बड़ा कि अच्छा, सो you said कि Manekshaw was a mercenary, General Bhagat was a mercenary. Come on यार, वो मैं नहीं कह रहा हूं। मैं बोला कि उस समय की सारी व्यवस्था ही ये थी, बट पोस्ट इंडिपेंडेंस आप आप कैसे जानते हैं जनरल मानिकशॉ को? आप किस रूप में जानते हैं जनरल मानिकशॉ को? Man who gave you victory in 1971 war, ठीक है ना? अगर वो इकहत्तर की लड़ाई में अगर वो विक्ट्री नहीं दे रहे, he would have been just another general. हम लोग उनके पोस्ट इंडिपेंडेंस जो उनका कंट्रीब्यूशन है, हम उसके लिए हम जाने जाते हैं। सिमिलरली आईसीएस ऑफिसर्स जिन्होंने पोस्ट इंडिपेंडेंस कुछ अच्छा काम किया, वो अच्छे काम के लिए जा, जाने जाते हैं। लेकिन वो एक अध्याय था, हम उस अध्याय के बारे में ही वो जब हाँ जब आप किसी आदमी की जनरल मानिकशॉ जैसे पर्सनैलिटी की जब आप विश्लेषण करते हैं तो आप कहते हैं कि यार he fought very well bravely in Second World War also, bravely, but his contribution in 70 uh, the victory would not have been possible, say you can say that without without uh, General Manekshaw. तो हम तो पोस्ट इंडिपेंडेंस, तो वही तो जनरल बख्शी ने कहा कि आप ये ये इसको फॉल्स इक्विवेलेंसेस आप कैसे कैसे बना सकते हैं इसको, ये हमारा ये है। तो ये नैरेटिव करेक्ट हो रहा है। लेकिन ये जो बकवास कर रहे हैं आके यहाँ पे, मैंने टीवी पे सुना ये बहुत सारे, ये इनसे पूछना, मैं तो बोला तो कि एक एक बार इनको बता दो, एक क्वेश्चन दिखा दें किसी भी आर्मी के एग्जाम में, प्रमोशन या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, कि what was the contribution. It was a taboo to discuss Indian National Army.
और अगर हम मर्सरी नहीं रही होते तो 1968 तक सुभाष बोस पर यहाँ पर हम एम आई फाइव को क्यों रिपोर्ट कर रहे होते साहब? ठीक है ना? Have you heard any, get me a speech from any army chief, अभी वाले नहीं पहले वाले, सल्यूटिंग और celebrating the cause of Indian National Army. अब आप इनसे पूछेंगे तो हम, मैं, मैंने बात किया है इनसे, ये कहते हैं नमक हलाली। अब नमक आपका अंग्रेज की तरफ है या आपका किसी का कोई सोचता है कि मेरा नमक तो भारत माता का है। अब कुछ लोग कहते हैं ना इन्होंने एक्सिस पावर्स के लिए लड़ा और ना वो फासिस्ट के लिए। अरे कॉमन यार, ये जो आपने अब डेफिनेशंस बना रखे हैं ना फासिस्ट और ये वो, ये रिविजनिस्ट है, ये फासिस्ट है, ये मॉडर्न है, तो, अ, दो जैन के तीर्थंकार थे या बुद्ध, बुद्ध भगवान थे या वो, वो क्या थे, वो मॉडर्निस्ट थे या रिवाइवलिस्ट थे, क्या थे वो, फासिस्ट थे, क्या थे? But they are relevant today, they are relevant because आज भी वो, इवन जिसको आप मॉडर्न ये कहते हो, वो, उनका, they have a place, their philosophy works, relevant, उनके फिलोसफी दर्शन का रेलेवेंस है। तो ये, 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 ये समस्या है हमारे यहाँ। ये नैरेटिव अब है क्या कि वो जनरेशन तो अभी गई है साहब, जो मैं ये कह रहा हूँ ना, ये फ्रॉड्स वाली जो, जो जनरेशन थी, आध-, आधे they were, they were torn between the two worlds. वही चीज़ें, अब ऑक्सफोर्ड किसी को भेज दो तो वो बहुत बड़ा आदमी बन के आ गया है, कोई एम आर सी पी करके आ गया तो वो बहुत बड़ा आदमी है। अखबारों में, अब तो पहले तो मैं पटना में देखता था कि ये, ये लौट रहे एम आर सी पी करके, है, ये एम आर सी ओ जी करके ये महिला लौट रही हैं। Today do you know my daughter is a doctor. आज ये कहते हैं कि नहीं नहीं बेटा आप जहाँ हो वहीं आप बैठे रहो, वहीं से एग्ज़ाम दे देना, ठीक है, हम आपको, आप इतने पैसे, पैसे ज़रूर ले लेंगे ये इतने, और, अ, अपने आप को रेलेवेंट करने के लिए क्या करेंगे कि ये बोलेंगे कि एप्लीकेशन का बस विंडो 15 मिनट का है, तो 15 मिनट में जो भर गया तो अब नेचुरली लोग, that's a way of you know I mean generating that respect. But कुछ नहीं बच गया, खोखले हैं ये, खोखले हैं, और वही सही खोखले लोग इनका ये, ये चला रही है। देखिए बात यहाँ तक अगर पहुँच गई कि जहाँ पे किंग जॉर्ज के कहीं पर प्रतिमा होती थी, आज इतना भव्य वो बनने जा रहा है, इसका मतलब कहीं तो अंडर करंट था ना सर।
कहीं तो अंडर करंट था, वो अंडर करंट उसको एक रास्ता मिल गया, और रास्ता मिलता है जब आपकी जो व्यवस्था है वो बदल जाती है। तो तो एजुकेशन देखिए, ठीक है, आपका कहना बिल्कुल सही है कि किताबों में क्या लिखना चाहिए, लेकिन आप ये समझिए कि कितना बड़ा सिंबॉलिज्म है। आप इमेजरी देख रहे हैं, ये जो सेंट्रल विस्ता प्रोजेक्ट जो बन रहा है, पार्लियामेंट शिफ्ट कर रहा है, उसका वो देख लीजिए आप, जो नेताजी का जब बन जाएगा तो पूरी जो आपकी इमेजरी है वो बदल जाएगी। और मैं अयोध्या और विश्वनाथ मंदिर भी उसी संदर्भ में देखता हूँ कि आपकी पूरी इमेजरी बदल जाएगी। और सरकारें केवल, देखिए दुनिया की कौन सी सरकार है जो सड़क और हवाई अड्डा नहीं बनवाती है साहब, लेकिन सरकारों को यह भी तय करना होता है कि उस सड़क पर विचारधारा कौन सी दौड़ेगी। समझ रहे हैं आप मेरी बात? नेशन बिल्डिंग सड़कों से होता है, लेकिन अगर सड़कों से आपके यहाँ सिंघू बॉर्डर वाला अगर तमाशा देखने को मिले तो उससे राष्ट्र का निर्माण नहीं होता है। सड़कों पे अगर खालिस्तानी का कब्जा हो और जिहादियों का कब्जा हो, उससे राष्ट्र का निर्माण नहीं होता है। लेकिन सड़कों पर अगर सही विचारधारा, सही विचारधारा जो कि इस, इस धरती की जो मूल विचारधारा जो है, वो विचारधारा दौड़ेगी तो आपका राष्ट्र का निर्माण होगा। तो बच्चों का बिल्कुल आपकी सरकार है, आप जो पाठ्यक्रम है उसमें तब्दीली ला, लाने की ज़रूरत है। अब जैसे आज़ाद हिंद फौज पे कितनी सारी चीज़ें हैं कि डू you know that <clears throat> ये I N A trials का जो हुआ था जिसमें ये लोग सब हीरो बन गए थे, उसके बाद एक ट्रेन, ग्यारह सौ लोगों की ट्रेन हज़ार किलोमीटर का रास्ता तय करके वो पहुंचती है मुल्तान। वहाँ जाके इनका क्या हुआ किसी को नहीं पता है। एक कैंप इनका लगाया गया था कलकत्ता में, बंगाल में, किस जगह पे, नाम मुझे याद नहीं है। एक दिन रात को फायरिंग हुई, लोग कहते हैं कि सैकड़ों आईएनए वाले जो थे उनको मार के वहीं पर उनकी लाशें कहीं फेंक दी गई। ठीक है ना? अब ये सब चीज़ें आ रही हैं।
और उसके बाद आपको ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जितने डॉक्यूमेंट्स थे वो अगर आप सोचते हैं कि वो आएंगे, मुझे नहीं लगता वो कभी नहीं आएंगे। लेकिन you can put two and two together. एक उनका साथी था हबीबुर रहमान, जो कि बच गया था। तो उस वो जब बच गया तो हबीबुर रहमान को गांधी ने बुलाया, बोला बेटा हुआ क्या था? तो उसने जब पूरी व्याख्या मतलब उसका डिस्क्रिप्शन दिया एक्सीडेंट का, तो when he came out Gandhi said I don't trust this man at all. वो हबीबुर रहमान जिसका फादर कोटा का शायद प्रधानमंत्री था, <clears throat> he later on went to Pakistan and he was one of the persons, key persons जिसने ऑर्गेनाइज किया था ये जो ट्राइबल्स को मतलब ट्रेनिंग और आर्म्स देने में। तो ऐसे ऐसे भी लोग थे। लेकिन जितने जितने लोगों ने धोखाधड़ी की थी हबीबुर रहमान, ये सॉरी नेताजी सुभाष चंद्र बोस के साथ, सबको नेहरू ने रिहेबिलिटेट किया। एक भोंसले भोंसले था, उसको मंत्री बनाया गया। ये शाहनवाज खान, ये पेशावर का रहने वाला था। In 1965 war his son was fighting for Pakistan Army, ठीक है ना। यहाँ नेहरू ने बोला यहाँ तुम आ जाओ मंत्री। So everybody everybody was rewarded. तो इतिहास अपने आप आ रही है। पाठ्यक्रम से ज़्यादा, पाठ्यक्रम तो चलो बच्चों को <clears throat> जो पढ़ाया जाता है इम्प्रेशनेबल माइंड्स है, लेकिन उससे ज़्यादा है कि इन चीज़ों पे रिसर्च होनी चाहिए। ये किताबें लोग अब रिसर्च कर रहे हैं। होता क्या है कि जब फ़िज़ा बदलती है, जब नैरेटिव बदलता है, तो चीज़ें अपने, one thing leads to another, one Vaibhav will you know will you know spawn so many Vaibhavs all around that you must be watching. हमने तो जब शुरुआत की थी टेलीविज़न में, हम तो अकेले थे, लेकिन आज आप देख लीजिए। तो इसको कोई नहीं रोक सकता साहब। ये जस्ट एन आइडिया, जिसको कहते हैं ना idea whose whose time has come, उसको को, कोई नहीं रोक सकता है।